Hello friends, the health care today में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे fatty liver और fatty liver disease के बारे में। वैसे fatty liver बहुत कॉमन है इंडिया में और वर्ल्ड में। लगभग 10 लोगों में 6 से 7 लोगों को fatty liver की बीमारी है और कई बार पता चलता नहीं है हमें कि ये fatty liver है। कई बार लोगों में मन में ये आता है कि ये fatty liver तो हर किसी को होता है, हमें भी है, तो हमें सीरियसली लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। कई लोग इसी चलते आगे ध्यान देते नहीं है और एक मीठे जहर का एक शिकार पड़ते रहते हैं। तो आज जान जानेंगे कि fatty liver से जो प्रॉब्लम्स है उससे कैसे स्टार्ट होता है, कैसे आप पहचानेंगे, कैसे उसको खुद से डायग्नोज करेंगे और किस कब जाना है टेस्ट कराने और उसकी बीमारी क्या-क्या लक्षण होती है और उसका ट्रीटमेंट कैसा होगा। तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं कि fatty liver होता क्या है। जैसे कहना एक बहुत सिंपल वर्ड है, जैसे fatty liver, लीवर में फैट होना। तो वैसे तो लीवर जो है डेढ़ किलो का ऑर्गन है, सबसे बड़ा ऑर्गन, सबसे महत्वपूर्ण ऑर्गन है हमारी बॉडी का। राइट साइड में होता है, रिब्स के जस्ट अंदर ऊपर तक, निपल तक होता है। तो ये जो लीवर है आपका बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स है। उसके अंदर 5% तो वैसे भी फैट होती है जो उसके अंदर बने रहते हैं, लेकिन अगर 5% से ज़्यादा फैट होता है तो उसको fatty liver condition कहते हैं। तो fatty liver से किसी को प्रॉब्लम वैसे नहीं होता, लेकिन जब तक उस fatty liver से fatty liver disease नहीं हो जाना। तो आज समझेंगे कि दोनों में क्या डिफरेंस है। fatty liver एक चीज़ होती है और एक fatty liver disease क्या होती है। सो, इसमें आप समझ सकते हैं कि जैसे fatty liver, इसका मतलब है 5% से ज़्यादा फैट होना। तो मतलब इसमें पहला हिट हुआ कि लीवर में फैट आया 5% से ज़्यादा। सेकंड, वो फैट कंटेंट जो होती है उससे liver damage होना स्टार्ट होता है, तो उसको कहते हैं सेकंड हिट। तो आपको ये सेकंड हिट समझना है और फर्स्ट हिट भी समझना है कि आपको अगर फर्स्ट हिट है तो सेकंड हिट भी हो सकता है, कभी भी हो सकता है, हो सकता है 6 महीने में हो, 2 साल में हो, 5 साल में हो। तो हम जानेंगे कि fatty liver होता क्या है। तो fatty liver जो है इसमें 5% से जब फैट ज़्यादा होती है तो लीवर में फैट एक्यूमुलेट होती रहती है। इसके कई कारण होते हैं। मीठा खाना, जिसको हम लोग कहते हैं सिंपल शुगर्स। सिंपल शुगर्स आप चूँकि चाय में होता है, मिठाई में होती है, सॉफ्ट ड्रिंक्स में होता है, फ्रूट्स भी एक तरह का एक सिंपल शुगर्स होते हैं, फ्रुक्टोज़। ये सारा जाके फ्रूट्स जो है, जो भी शुगर्स होते हैं, ये लीवर में एक्यूमुलेट होती है और ये एज ए ट्राइग्लिसराइड फैट्स में कन्वर्ट होके लीवर में स्टोरेज होता है। धीरे धीरे ये fatty liver में कन्वर्ट होता है। सेकेंड, प्रोसेस्ड फूड, जिसमें सैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं, ये लीवर में इकट्ठा होके आपका fatty liver कराता है। जो भी चिप्स आप खाते हो, बाहर का खाना होता है, डीप फ्राइड फ्रूट्स फूड्स, वो भी आपका लीवर में फैट प्रोड्यूस कराता है।
इससे कैसे पता चलेगा कि आपको fatty liver है? आपको राइट साइड में पेन हो सकता है, दाहिने तरफ में, जहाँ पे मैंने बताया चेस्ट के जस्ट नीचे खिंचाव तरह की दर्द होगी, स्ट्रेचिंग पेन होगा। धीरे धीरे कभी कभी आपको ऐसा लगेगा कि आप चल रहे हो तो खिंचाव का दर्द होती है। कई बार पेट में गैस बनता है, क्यों? क्योंकि बाइल पित्त जो होता है ज़्यादा बनता है ऐसे लोगों में। खाली पेट रहने से पित्त ज़्यादा बनता है, वो रिफ्लक्स आके पेट में गैस बनाता है और उसमें फिर पेट फूलने का शिकायत होती है। थर्ड, आपको थकावट फील होने सकती है। तो ये सब टेस्ट, ये सब जो symptoms होते हैं, ये बहुत सिंपल सिंपल symptoms होते हैं जिसमें आपको लग सकते हैं हाँ ये fatty liver मुझे हो रहा है। अब हम जानेंगे कि इसके ऊपर जो fatty liver disease, जिसको हम कहते हैं कि हाँ उस फैट के चलते लीवर में नुकसान पहुंचना, लीवर नुकसान पहुंचना जिसको लोग कहते हैं आजकल स्कारिंग, हम लोग आमतौर पे फाइब्रोसिस कहते हैं। F one, F two, F three और एफ फोर, ये फाइब्रोसिस का स्टेजिंग्स होते हैं, जिसमें जो लास्ट स्टेजिंग होते हैं एफ फोर, वो सिरोसिस कहते हैं, जिसको बोलते हैं liver cirrhosis, end stage liver disease. तो क्या हमारा जो लीवर है ये fatty liver disease है? क्या हमारे लीवर के अंदर स्कारिंग है, फाइब्रोसिस है, या अगर है तो कितना स्टेज में है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फोर्थ? तो हमें पता चलता है कि जो पेशेंट हमारे पास आते हैं कई बार वो कहते हैं कि हमारा फाइब्रो fatty liver है, पर हमें पता नहीं है कि हम किस स्टेज में बिलोंग करते हैं। तो आपको नहीं पता चलेगा कि आप फर्स्ट स्टेज में हैं, सेकंड स्टेज में हैं या थर्ड स्टेज में हैं। डेफिनेटली फोर्थ स्टेज इसमें होता है, ऑब्वियसली सिरोसिस हो जाती है, पेट में पानी बन जाता है, पीलापन, आंखों में पीलापन आ जाती है, खून की उल्टी हो जाती है, लीवर फेल हो जाता है, बॉडी ख़त्म हो जाती है। लेकिन जो पहला, सेकंड और थर्ड स्टेज होता है बहुत डेंजरस होता है, मीठा चीज़ होती है, पता नहीं चलेगा आपको, एक मीठा जहर की तरह आपका लीवर को धीरे धीरे डैमेज करते जा रहा है, आप उसको बेस बिल्कुल आप केयरलेस होकर आप छोड़ देते हैं। तो ये आपको स्टेजिंग्स पता होना चाहिए कि आपका किस तरह से लीवर, आपका fatty liver disease है। इसमें आपका मुख्य जो है मेनली आपको फटीगनेस ज़्यादा फील होगी, कि दिन भर आपको थकावट लगेगा, सुबह उठते ही थकावट लगेगी, शाम को आप जब आओगे घर तब आपको लगता है कि हाँ बहुत थकावट हो रही है। अच्छा, आपको लगेगा कि गर्दन के पीछे तरफ जो है वाट्स है या ब्लैकनिंग हो गया, स्किन मोटा हो गया, हाथों में भी रूखापन होता है, बिल्कुल ड्राई, ऐसा लगेगा कि आपने बिल्कुल ऐसा है कि कोई आपका मॉइस्चराइजिंग जो चीज़ होती है बिल्कुल सूखापन पड़ गया, और ये सब जो जॉइंट्स में, जो छोटे छोटे जॉइंट्स में, उसमें कालापन पड़ गया। तो ये एक निशानी है कि आपका fatty liver disease हो रहा है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब लक्षण, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको liverdisease हो रहा है। कई बार आप खुद भी समझ सकते हैं कि आपको fatty liver disease है। कैसे? ये बहुत सिंपल चीज़ है, आप डॉक्टर जाने से पहले ही आप खुद को एसेस कर सकते हैं। अगर आपका वेट हाइट माइनस हंड्रेड से ज़्यादा है, मान लीजिए किसी का सिक्स फीट है हाइट, मतलब वन एट्टी सेंटीमीटर्स, और उसका वेट नाइन्टी केजीज़ है, तो कितना होना चाहिए? One eighty minus hundred should be eighty, तो उसका वेट एट्टी होना चाहिए। इसका मतलब टेन के जी वो ओवर वेट है, इसका मतलब उसको फैटी लिवर डिजीज़ का होने के चांसेस है। अगर उस पर्सन को कोई भी तरह का कोमॉर्बिडिटीज़ होता है, जैसे डायबिटीज़ होना, ब्लड प्रेशर होना, कोलेस्ट्रॉल होना, थायराइड होना, या पीसीओडी जिसको पॉलीसिस्टिक ओवरियन सिंड्रोम कहते हैं फीमेल्स में, अगर ये सब है तो उस पेशेंट को, उस पर्सन को फैटी लिवर डिजीज़ हो सकता है। क्या आपको पता है कि लीवर कितना इंपॉर्टेंट ऑर्गन है? ये जो बीमारी हार्ट की होती है, डायबिटीज़ होती है, ब्लड प्रेशर होती है, किस लिए होती है? Simple insulin resistance. लीवर जो है एक इंसुलिन को रेगुलेट करने वाली ऑर्गन्स होते हैं, और जो इंसुलिन रेजिस्टेंस जो बीमारी होती है, जैसे डायबिटीज़, हार्ट की बीमारी, ये सब लीवर से रेगुलेट होता है। तो अगर किसी को हार्ट की बीमारी है, डायबिटीज़ है, वो लीवर के चलते हैं। तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा लीवर हो गया। तो अगर किसी को कोमॉर्बिडिटीज़ ये सब कंडीशंस होते हैं तो वो फैटी लीवर के चलते हो रहा है। थर्ड थर्ड आपको ये है कि आपका अगर आपका खान पान, अगर आपका प्रोसेस्ड फूड है, बाहर का खाना मंगाना, बाहर का खाना, घर पे ही तेल मसाला पराठे ये सब चीज़ ज़्यादा होते हैं, मीठे का सेवन ज़्यादा है, और आपको ये सब चीज़ का अगर आपको लगता है कि ये आप लेते हैं तो बिल्कुल आपको एक चांसेस हो सकता है कि आपको फैटी लीवर है और हो सकता है फैटी लीवर डिजीज़ भी है। अच्छा, ये सब तो चीज़ है। कई बार हम आपके पास कोई हेल्थ चेकअप करने गए और आपके अल्ट्रासाउंड में फैटी लीवर मिला, लीवर सूजा हुआ है, लीवर एनलार्ज बोलते हैं। वैसे तो हमारा साइज़ 12 टू 14 सेंटीमीटर्स होता है लीवर का, पर अगर 15, 16, 17 है, इसका मतलब लीवर सूजन है, तो आपको फैटी लीवर है। कई बार तिल्ली भी बढ़ जाती है पेट में, वो भी फैटी लीवर डिजीज़ के चलते होती है। तो किसी के भी रिपोर्ट्स अगर अल्ट्रासाउंड में ये सब चीज़ें मिलती है तो फैटी लीवर है। बहुत इंपॉर्टेंट है आपका लीवर फंक्शन टेस्ट, जिसको हम लोग कहते हैं कि लीवर एंजाइम्स, जिसमें S G O T, S G P T करना होता है, बिलिरुबिन, अगर ये सब डिरेंज है तो आपको फैटी लीवर डिजीज़ हो सकता है। तो दोस्तों, आज हम लोग जानें कि फैटी लीवर होता क्या है, और सिंपली हम लोग समझे कि फैटी लीवर डिजीज़ क्या होता है, कैसे हम उसको समझे, कैसे हमें पहचाने, और क्या-क्या बीमारी हो सकती है इसके साथ, और क्या हम लोग को कुछ टेस्ट करना होता है। आप जुड़े रहे हमारे साथ। नेक्स्ट एपिसोड हम जानेंगे कि फैटी लीवर के साथ क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, क्या-क्या आपके साथ परेशानी हो सकती है। हम रखें आपका ख्याल।